Hello everyone, welcome back to my channel. So episode eight के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि जब डिटेक्टिव यांग को लगता है कि उसने लिन बायो को अपनी कार से धक्का मार दिया है तो वो गन निकाल कर उसे मारने जाता है। तो वो जैसे ही उसे मारने जाता है वो देखता है कि वो लिन बायो नहीं बल्कि जो की स्टेप मॉम रहती है जिसे उसने अपने कार से धक्का मारा है। तो ये देखकर डिटेक्टिव यांग बहुत हैरान हो जाता है और वो वहाँ से डर कर भाग जाता है। उसके बाद हमें सीन में दिखाया जाता है कि यहाँ पर लिन बायो से मिलने जो आता है और जो बहुत डरा हुआ रहता है तो वो लिन बायो को जाकर हक करता है। तो जो के साथ जो उसका दोस्त रहता है वो बोलता है कि मास्टर जो ने सोचा कि आपका कार एक्सीडेंट हो गया है इसलिए वो बहुत घबरा गए थे और वो आपसे यहाँ मिलने चले आए। इससे पहले हमने मास्टर जो को कभी ज़्यादा टेंशन में नहीं देखा। यहाँ पर लिन बायो सोचती है कि इसका मतलब मैंने जो सोचा था वही हुआ। यहाँ पर लिन बायो को पहले से डिटेक्टिव यांग के प्लान के बारे में पता चल जाता है। उसके बाद हमें फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि जब लिन बायो अपने ससुराल आती है तो यहाँ पर जो कि स्टेप मॉम उसे ताने मारकर बोलती है, तुम्हें क्या लग रहा है कि तुम इस घर की मेंबर बन गई हो तो तुम फ्रीली कहीं भी आ जा सकती हो और घूम सकती हो, कोई तुम्हें देखेगा तो यही सोचेगा कि तुमने इस फैमिली का मेंबर बनने के लिए ये सब कुछ किया है। तुम ये मत सोचना कि तुम इस घर की हेड बन जाओगी, इस घर की मिस्ट्रेस तो मैं ही रहूँगी। और तुम्हें क्या लगा कि तुमने मेयर को हरा दिया, लिनहाई टाउन में तुम अपनी ज़िंदगी अब आसानी से जी सकती हो। तो यहाँ पर लिन बायो अपनी मदर इन लॉ को बोलती है, आपने अपने मन की बात मुझसे शेयर की उसके लिए thank you, but आप चीज़ों को इतना डिफ़िकल्ट क्यों बना रही हो, आखिर आप भी तो एक वुमेन ही हो ना, तो आपको मेरा सपोर्ट करना चाहिए। मैं यहाँ पर आदमियों के बिजनेस में उनके साथ कम्पीट करने आई हूँ कि एक वुमेन भी अच्छा बिजनेस चला सकती है और इस फैमिली का ख्याल सिर्फ आप ही रख सकती है, मैं आपको कभी रिप्लेस नहीं कर सकती। जब से मैंने इस फैमिली को ज्वाइन किया है मैंने आपको दिल से अपनी मदर इन लॉ माना है और जो भी आपकी बातों की वैल्यू रखता है। उसके बाद यहाँ पर लिन बायो बोलती है मदर इन लॉ को कि अच्छा हाँ, एक बात मुझे याद आई, मैंने साउथ ईस्ट एशिया से ये शॉल आपके लिए लाया है, ये बहुत ही महंगी शॉल है जो बहुत कम जगह ही इंपोर्ट होती है, तो मैं ये आपके लिए लेकर आई हूँ, अगर आपको पसंद आया तो आप मुझे बता दीजिएगा, मैं आपके लिए ऐसी और भी ढेर सारी शॉलें ला दूँगी। तो यहाँ पर उसकी मदर इन लॉ शॉल को देखकर बहुत खुश हो जाती है और उसे बोलती है कि क्या मैं एक बार इसे ट्राई कर सकती हूँ। तो लिन बायो बोलती है कि हाँ ज़रूर, और फिर वो अपनी मदर इन लॉ को उस शॉल को पहनाती है। और यहाँ पर लिन बायो इस तरह से अपना पहना हुआ ड्रेस अपनी मदर इन लॉ को दे देती है। उसके बाद हमें सीन में दिखाया जाता है जो कि स्टेप मॉम जो के डैड के पास आती है और बोलती है कि देखिए उस आदमी ने मेरा क्या हाल कर दिया, मेरे फेस को बिगाड़ दिया, आपको मेरे लिए स्टैंड लेना ही पड़ेगा। तो जो के डैड बोलते हैं कि हाँ ठीक है, अब रोना बंद करो, मैंने तुम्हें ये नहीं बोला है कि मैं तुम्हारे लिए स्टैंड नहीं लूँगा, अब तुम जाओ यहाँ से। उसके बाद यहाँ पर मेयर बहुत डरा हुआ रहता है क्योंकि मेयर ने ही डिटेक्टिव यांग को ये बोला रहता है कि मैं तुम्हें तीन दिन का टाइम देता हूँ, कैसे भी करके लिन बायो को ठिकाने लगाओ। तो यहाँ पर जो के डैड मेयर से पूछते हैं कि डिटेक्टिव यांग कहाँ है, तो मेयर बोलता है अभी तक हम उसे नहीं पकड़ पाए हैं। यहाँ पर जो के डैड बोलते हैं मैंने डिटेक्टिव यांग को कभी भी कुछ भला बुरा नहीं कहा है, ना ही मैंने उसके साथ कुछ बुरा किया है, तो उसने ऐसा आखिर क्यों किया मेरी वाइफ के साथ। उसके बाद यहाँ पर जो के डैड को शक होता है मेयर के ऊपर, तो जो के डैड मेयर को बोलते हैं कि कहीं ये सब तुम्हारा प्लान तो नहीं। तो ये सुनकर मेयर डर जाता है और वो बोलता है नहीं नहीं मास्टर, आप ये कैसा सोच रहे हैं, ये तो एकदम इम्पॉसिबल है, मैं तो हमेशा आपके साथ लॉयल ही रहा हूँ, मैंने ये सब नहीं करवाया है। उसके बाद मेयर बोलता है कि आप चिंता मत करिए, यांग इस शहर को छोड़कर कहीं जा ही नहीं सकता, अगर वो इस शहर में होगा तो हम उसे ढूंढ निकालेंगे, मैं उसे आपके सामने लेकर के आऊँगा और उसके मुंह से ही सारा सच बुलवाऊंगा, आप चिंता मत करिए और आप प्लीज़ ये मत सोचिएगा कि मैंने ये सब करवाया है, इन सब से मेरा कुछ भी लेना देना नहीं है। तो यहाँ पर जो के डैड बोलते हैं कि ठीक है, डिटेक्टिव यांग को कहीं से भी खोज निकालो और मेरे सामने लेकर आओ। एक बार उसने सच बता दिया उसके बाद वो किसी काम का नहीं रहेगा, उसके बाद मैं उसे मार दूंगा। तो ये सुनकर मेयर और भी ज़्यादा डर जाता है। उसके बाद हमें सीन में दिखाया जाता है कि यहाँ पर लिन बायो सो रही होती है, तो जो उसके पास आता है और उसे ही देखते रहता है और बोलता है कि तुम जब शांत रहती हो तो सबसे ज़्यादा क्यूट लगती हो। उसके बाद हमें सीन में दिखाया जाता है कि यहाँ पर डिटेक्टिव यांग पुलिस स्टेशन पहुँच जाता है सबसे मुंह छुपाते हुए, क्योंकि पूरे शहर में सभी कोई उसे ढूंढ रहा होता है। उसके बाद वो छुपते छुपाते पुलिस स्टेशन पहुंचता है और वहां पर फाइल्स की जो शेल्फ रहती है उस शेल्फ में जाकर वो किसी फाइल को ढूंढ रहा होता है। उसके बाद उसे लिन बायो के फैमिली की फाइल मिलती है जिसमें 18 साल पहले लिन बायो और उसके मॉम डैड की फ़ोटो रहती है। तो यहाँ पर डिटेक्टिव यांग बोलता है कि मेरा शक सही निकला, इसीलिए मैं उतने दिन से सोच रहा था कि लिन बायो मुझे इतनी जानी पहचानी से क्यों लगती है। और यहाँ पर डिटेक्टिव यांग लिन बायो की पुरानी फ़ोटो देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है क्योंकि उसे पता चल जाता है कि आखिर लिन बायो है कौन। और फिर सीन यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं जल्दी इसका न्यू एपिसोड लेकर के आऊँगी जो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो उसके लिए वेट करिएगा। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर से एक न्यू वीडियो के साथ।